रूस और भारत के सायोग से निर्मित दुनिया की सबसे तेज सूपरसोनिक क्रूस मिसाइल ब्रामोस को खरीदने की चाहत रखने वाले देशु की एक तरह से लाइन लग गई है खासपात यह है कि इस मिसाइल को पहली बार किसी देश को बेचा जाएगा इसकी घोसना अगले वर्ष होने वाली है वैसे इस सूची में जो सबसे उपर देश है उसका नाम है फिलिपिन्स कहा जा रहा है कि भारत और रूस ब्रामोस को फिलिपिन्स को बेचने पर सैमत हो गए है इसके अलावा थाइलेंड इंडोनेश्य समेट एक दरजन से अधिक देश ब्रामोस खरीदने के लिए बेशबर हुए जाते है बड़ी बात यह है कि ब्रामोस खरीदने वाले अधिकतर दक्षिन एश्याई देश है भारत द्वारा फिलिपिन्स को ब्रामोस बेचे जाने की चर्चा से चीन बोख ला गया है चीन को अभी से लगने लगा है कि भारत जान बूझकर फिलिपिन्स के मधम से उसे घेरन का परियास कर रहा है इसकी वज़य यह है कि चीन और फिलिपिन्स के बीच समुद्री सीमा को लेकर अभी तक विवाद चल रहा है इसी वर्ष की सुरुवात में भी दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने आखडी हुई थी ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम को लेकर फिलिपिन्स भारत से लगतार संपरक बनाये हुए है उसने चीन से खत्रे को देखते हुए इसे फिलिपिन्स की सुरक्षा के लिए अचू खत्यार बताया है नई दिल्ली में रूस के दुतवास के उपरबुख रोमन बहुशीकिन ने भी साथ कर दिया है कि दोनों देश ब्रह्मोस मिसाइलों के किसी खरीदार देश का चैन कर वेस्विक इस्तर पर एक बड़ा संदेश देने की कोशिश करेंगी इसका सिधा मतलब यह है कि भारत दुआरा चीन की घेराबंदी करने में रूस परोक्स रूप से भारत के साथ खड़ा है जबकि चीन इस बात से आसन की थैकी ब्रह्मोस जैसा अचू खतियार फिलिपिन्स को मिल जाने से उसकी सेना की ताकत में अब भूतपूर वर्दी हो जाएगी जो चीन के लिए एक बड़ा सिरदर्द बन सकता है पर मामला केवली यहां तक नहीं है साल 2020 भारत और रूस के रणनितिक रिष्टों के लिए बहुत ही मैतपूर होने वाला है चीन बहुत कोशिसों के बावजूद भी रूस को भारत से दूर नहीं कर पाया है बलकि दोनों देशों के रिष्टे हर नई सुबह के साथ मजबूत होते जा रहे हैं भारत वे रूस ब्रहमोस को किसी तीसरे देश को बेच कर हतियारों के अंतराष्टे बाजार में धबक के साथ उतरने जा रहे हैं केवल इतना ही नहीं अब भारत और रूस बंगला देश में आन्विक उर्जासी इंतर भी लगाने वाले हैं वियत नाम में तेल खनन का काम तो पहले ही दोनों देशे की कमपनियां मिलकर कर रही है रूस के राजदूत निकोलोय कुदेशेव ने बताया है कि आगले वर्ज भारत और यूरेशन एकोनिमिक यूनियन के बीच होने वाले मुक्त व्यापार समझोते को अंतिम रूप दिया जाना है यूरेशिया छेत्र के देशों में अर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्विस्तान वेर रूस है भारत की योजना आगे चलकर अफगानिस्तान और इरान जैसे मित्र देशों को भी इसमें साविल करने की है इस मुक्त वेपार वेवस्ता के अंतरगत ये सभी देश दिपक्षक कारवार अपनी अपनी मुद्राओं में कर सकेंगे फिलाल अभी भारत और रूस के बीच 30 फिस दिलें देन इस थान्य मुद्रा यानि रुपे और रूबल में होता है जबकि इरान के साथ भी ये परकिरिया सुरूख हो चुकी है ब्रहमोस मिसाइल सिस्टम ने भारत और रूस के रणनितिक रिस्तों को जो गहराई दी है उसे अब और पुक्ता करने के लिए तियारी की जारी है दोनों देश साथ मिलकर ब्रहमोस जैसी दूसरी युद परनाली विक्सित कर रहे हैं दोनों देशों के बीच मेकिर इंडिया कारियकरम के तहट कई रक्सा उपकरणों को विक्सित करने पर बात हो चुकी है जिनका विवरान सरदनिक नहीं किया जा रहा है रूस चाता है कि भारत के साथ विक्सित होने वाले रक्सा उपकरणों की मार्किटिंग तीसरे देशों में भी की जाए रूस का ऐसा करने के पीछी भारत को भी हतियार विक्रेताओ देशों की सूची में सामिल करना है रूस को लगता है कि जिस तरह अमरीका, फ्रांस, इसराइल की हतियार निर्माता कमपनिया, मेकिन इंडिया के तैत, भारत में बड़े पैमाने पर रक्सा उप्रोनों का निर्मान कर रही है वार रूस भी किसी से पीछे नहीं रहे इसके लिए रूस और भारत पांची पीडी के युद्धकुलमानों के निर्मान पर बड़ी तेजी से काम कर रहे है जो एक बड़ा प्रोजेक्ट माना जा रहा है इसका मतलब यह है कि साल 2030 तक भारत हतियार विक्रेताओ देशों में एक बड़ा प्रतिद्वन्दी बनकर तैयार हो जाएगा भारत के बड़तेकद के करान चीन की बेचैनी अभी से बड़नी शुरू हो गई है हालकि चीन की तरक से अभी कोई प्रतिकरिया नहीं आई है किन्तु भीतर खाने वैब बुरी तरह बोखलाया हुआ है खासतोर से भारत द्वारा निर्मित तेजस विबान और ब्रहमोस को उसके परतिद्वन्दी देशों को बेचने की आसंका से उसकी पेशनी परबल पड़ गए है कमाल की बात यह है कि रूस पर भी उसकी दोस्ति का कोई असर नहीं हो रहा है रूस का इस पस्ट कहना है कि भारत उसका परमप्रिक और सदबार मित्र है उसके साथ के रिष्टों को कोई भी देश परभावित नहीं कर सकता है कहने वाले तो यह भी कहते है कि चीन ने S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम भारत को नहीं बेचने पर रूस पर दबाव बनाया था लेकिन इन दोनों देशों के रिष्टे इतने मजबूत है कि ना रूस ने चीन की मानी ना भारत ने अमरीकी परतिबंदों की परवा की यानि जो विश ले सक भारत रूस रिष्टों में काले कंकर तलास्तर रहे हैं उन्हें भारत और रूस ने बार बार गलत साबित किया है आसा है दोस्तों वीडियो पसंदा आओगा आपसे शिगर बेठ होगी तब पते लिए अनुमती दीजे जय जवान जय किसान जय हिंद बंद मातरम